हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका St PETERS LAW ACADEMY के उस मंच पर जो पढ़ना क्या है सिर्फ यही नहीं बताती, पढ़ने का सही तरीका क्या है वो भी समझाती है। आप जब भी हिस्ट्री की किताब खोलते हैं और उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन आता है वो आता है मॉडर्न इंडिया को लेकर के। और हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि मॉडर्न इंडिया की शुरुआत कब से होती है। तो आपको ने अगर उस वीडियो को देखा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखा है तो एक बार पीछे जाके उस वीडियो को देखे तो आपको पता चलेगा कि मॉडर्न इंडिया की शुरुआत 1707 से ही क्यों होती है, जबकि अंग्रेज 31 दिसंबर 1600 को आ गए थे। तो इस वीडियो में या यूँ कहें उसके अगले पार्ट में हम आज ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर अंग्रेज 31 दिसंबर सन 1600 को आए तो क्या अंग्रेज पहले ऐसे थे जो कि भारत में आए या उनसे पहले भी बहुत लोग आ चुके थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपने सुना होगा कि यूरोपियन इन्वेजन, यूरोपियों का भारत में आगमन। तो ये यूरोपियंस क्या है? नो डाउट ये पूरा का पूरा महाद्वीप, यूरोपियन कॉन्टिनेंट, ये पूरा कॉन्टिनेंट अगर आप, मैं अगर आपको मैप में अंडरलाइन करके बताऊँ, ये पूरा जो आप कॉन्टिनेंट देख रहे हैं, आपको यूरोप दिख रहा होगा, मेजर एरिया, चूँकि रशिया का भी आधा एरिया यूरोप में ही आता है, जो कि हम उसे यूरेशिया कहते हैं। और यूँ कहें यूरोप को एशिया से अलग करने वाला यूरेशिया। तो अब जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि भारत जो सबसे पहले आए कौन आए, अंग्रेज आए या फिर कौन आए? तो चलिए देखते हैं। तो आपको याद होगा, आपने सुना होगा कि 1492 में अमेरिका की खोज हुई, कोलंबस ने की। कोलंबस ने अमेरिका की खोज की। तो क्या वाकई कोलंबस अमेरिका की खोज करने निकला था या किसी और आइलैंड का? आपने यह भी सुना होगा 1498 में इंडिया की खोज की गई, discovery of India, Vasco da Gama, Vasco da Gama. तो क्या वाकई वास्को ड गामा ने इंडिया की खोज की है? अगर वास्को ड गामा ने 1498 में इंडिया की खोज की है तो अलेक्जेंडर जब, जिसे हम सिकंदर कहते हैं, उसने कौन से भारत पर हमला किया था? और सिकंदर और पोरस का फिर वो युद्ध कौन सा था जो भारत की सरजमी पर लड़ा गया? तो इन्हीं सारी चीजों को इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं बताऊँ कि विश्व में नेविगेशन को इसलिए पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी को हेनरी द नेविगेटर कहा जाता है। जी हां, हेनरी द नेविगेटर। कहां के, यहां देखेंगे अगर आप मैप को, अगर मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं।
तो आप देखेंगे यहाँ पे आपको पुर्तगाल दिख रहा होगा। जी हाँ, ये रहा पुर्तगाल, ये रेड शेड एरिया आपको पुर्तगाल दिख रहा होगा। पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी, हेनरी ने अपने लोगों को नेविगेशन के क्षेत्र में आगे बढ़ने को प्रेरित किया, इंस्पायर किया, और उसी से प्रेरित होके बार्थोलोमो डियाज ने एक मुहिम छेड़ी कि वो कैसे एशिया पहुँच पाए। और इस तरीके से करते करते आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक जगह दिखेगा, Cape of Good Hope, discover by Bartholomew Dias. आपने सुना होगा भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, India was a golden bird. क्यों कहा जाता था? क्योंकि यूरोप के अंदर ये मानसिकता थी कि भारत सोने से लदा हुआ देश है जिसे गजनी गौरी सबने लूटा है, तो हम भी क्यों ना लूटे। तो यहीं से शुरुआत होती है, हेनरी द नेविगेटर से शुरुआत होती है भारत के खोज की। लेकिन भारत की खोज की नहीं, उस समुद्री मार्ग के खोज की जहाँ से भारत पहुँचा जा सके। और इस क्षेत्र में पुर्तगाल सबसे प्रमुख माना जाता और उसमें पुर्तगाली राजकुमार हेनरी द नेविगेटर। उसके बाद अगर मैं यूँ कहूँ 1488 के अप्रॉक्स में बार्थोलोमो डियाज ने केप ऑफ गुड होप की खोज की, या आशा की अंतरिम द्वीप, यानी यहाँ से हम आगे कहीं बढ़ सकते हैं, पता नहीं कैसे लेकिन बढ़ सकते हैं, यहाँ तक की उम्मीद हमने जगा रखी है। उसके बाद 1492 में कोलंबस निकलता है भारत की खोज करने के लिए। जी हाँ, सही सुना, कोलंबस निकलता है भारत की खोज करने के लिए, और वो निकलता है वेस्ट के डायरेक्शन में। और एक यूरोप की मानसिकता थी, those who are looking black, tall, muscular, he is Indian. जो काला लंबा चौड़ा दिखे, थोड़ा गठीला शरीर दिखे, वो भारतीय होगा। Indians are black. ये यूरोपीय की सोच थी इंडिया को लेकर के, और वही हुआ। वो एक ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड्स पे पहुँचे जहाँ पे उन्हें काले लोग देखे, या यूँ कहें कोलंबस को ऐसा लगा कि मैं भारत पहुँच गया काले लोगों को देखते ही। परंतु वहाँ पर जो सुन रखा था कि भारत मंदिरों का देश है, India is a place of temples, यहाँ पे तो ऐसा कुछ है ही नहीं, रेतीले सिर्फ मैदान है, समुद्र का किनारा है, इसके अलावा कुछ नहीं। तो आपको याद होगा कि वो वेस्ट के डायरेक्शन में निकला था और खोजने निकला था इंडिया, इसीलिए कहा जाता है कि उसने वेस्ट इंडीज की खोज कर दी, या यूँ कहें उस ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को जिसे वेस्ट इंडीज कहा जाता है, और उसकी खोज कोलंबस ने ही की थी। वेस्ट में निकला था और इंडिया खोजने निकला था, इसलिए बना वेस्ट इंडीज। और उसी मुहिम में फिर वो आगे बढ़ता है और कहा जाता है कि अमेरिका पहुँचा, लेकिन यह भी कहा जाता है उस अमेरिका को वो अमेरिका नहीं इंडिया समझ रहा था, और उसे लगा कि उसने इंडिया की खोज कर दी। स्पेन से निकला हुआ एक नाविक, या यूँ कहे अगर आप इस काले शेड को देखेंगे।
अगर आप इस काले शेड को देखेंगे तो ये काला शेड स्पेन है। स्पेन से निकला हुआ एक नाविक खोजने निकलता है इंडिया। उसकी धारणा है those who are looking black they are Indians, और इसी में वो खोज कर बैठता है वेस्ट इंडीज की। फिर वो आगे बढ़ता है और वो एक ऐसे देश को समझ बैठता है कि ये भारत आ गया जो वास्तव में अमेरिका था। और इस प्रकार हम कहते हैं अमेरिका की खोज कोलंबस ने की। लेकिन मुहिम यहीं शांत नहीं हुई, मुहिम आगे बढ़ती है। और उसके बाद 1492 के बाद 1498 में एक और व्यक्ति निकलता है पुर्तगाल से इस बार, और उसका नाम है वास्को द गामा। और वो निकलता है भी वेस्ट के डायरेक्शन में, लेकिन उसे पता था कि बार्थोलोम्यो डियाज ने कैसे केप ऑफ गुड होप की खोज की है, यानी वहां से आगे बढ़ा जा सकता है। फिर वो उसी नक्शे कदम पर चलता है और चलते चलते वो यहां पहुंचता है, और वहां पहुंचते उसकी मुलाकात हो जाती है एक गुजराती सेलर से, गुजराती इंडियन सेलर से, जिसका नाम था अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद। और ये अब्दुल मजीद कहता है कि मैं आपको इंडिया तक ले जाऊंगा, बशर्ते अगर आप मुझे कुछ कैश पे करेंगे या यूं कहें ट्रांसपोर्टेशन चार्ज पे करेंगे, तब मैं आपको आपके डेस्टिनेशन तक पहुंचा दूंगा। और वही हुआ, अब्दुल मजीद उन्हें इस तरीके से ले करके और पहुंचता है केरल के कैलिकट तक। और केरल के कैलिकट में उसका वेलकम करे किया जाता है वहां के लोकल रूलर जैमोरियंस के थ्रू। और वो कहते हैं ना, केसरिया बालम पधारो मारो देश, वही हुआ, उनका वेलकम किया गया, उनको वहां पर छोटे मोटे ट्रेड करने का परमिशन दिया गया। और ये कहा जाता है कि जब वास्को द गामा वापस लौटता है वहां के लोकल ट्रेडर के अपोज करने के बाद, तो कहा जाता है कि जब वो वापस आता है पुर्तगाल तो वो 60 टाइम्स, यानी कि इंसान ना एक गुना ना दो गुना ना तीन गुना, सीधे 60 गुना, 60 टाइम्स बेनिफिट लेकर के लौटता है वो। और ये 60 टाइम्स का जो बेनिफिट है, यही पुर्तगाल के राजाओं, पुर्तगाल के राजशाही खानदान और पूरे के पूरे पुर्तगाल में एक सनसनीखेज खबर पहुंचा देता है कि वास्को डी गामा एक ऐसे देश से आया है जहां पे धन का अपार भंडार मौजूद है। और वास्को डी गामा 1498 के बाद 1503 में दोबारा आता है और यहां से ही स्टार्ट होता है, या यूं कहें 1503 ही वो निर्णायक घड़ी होती है जब ये कहा जाता है कि यूरोपियन इन्वेजन प्रारंभ हो गया, यूरोपियों का आगमन प्रारंभ हो गया। और यहीं से पुर्तगाली।
पुर्तगाल के बाद दूसरा यूरोप देश डच, तीसरा यूरोप देश इंग्लैंड, चौथा यूरोप देश नीदरलैंड, पांचवा यूरोप देश फ्रांस, और कभी-कभी तो यह भी कहा जाता है कि उसके बाद स्वीडन भी आई थी। इस प्रकार सभी देशों का आना प्रारंभ हो जाता है। आप नोटिस करेंगे, चाहे वो पुर्तगाल हो, डच हो, इंग्लैंड हो, नीदरलैंड हो, फ्रांस हो या स्वीडन हो, ये सारे के सारे कौन हैं? यूरोपीय देश हैं। और यही यूरोपियंस से प्रारंभ होता है यूरोपियन इन्वेजन का। ये रहा पहला पॉइंट, यहां से यूरोपियन इन्वेजन प्रारंभ हुआ। अब दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या जरूरत थी, जबकि वाया लैंड रोड वो ऐसे आ सकते थे इंडिया। अलेक्जेंडर भी तो आया था, गजनी भी तो अरब से आए थे, गौरी भी तो अरब से आए थे, तो आपको तो बस इधर से ही रास्ता टप करके निकल आना था, जंप करना था और आ गए आप। लेकिन ऐसा क्यों नहीं हुआ? तो इसके लिए आप अगले वीडियो में बने रहें कि आखिर यूरोपियंस समुद्र के रास्ते ही क्यों आए, जबकि जमीनी रास्ता बड़ा सरल और सुलभ था, फिर भी उनके आने का कारण समुद्री मार्ग की खोज ही क्यों था? तो इसके लिए आपको अगले वीडियो तक इंतजार करना होगा। मुझे उम्मीद होगी ये चैनल, ये प्लेटफॉर्म और ये लेक्चर तीनों आपके लिए कारगर सिद्ध होगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए St PETERS LAW ACADEMY के सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी क्वेरीज होती है तो आप कमेंट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।